Hey friends, welcome back to my channel Study World Technology. और आज हम कॉन्फ़िगर करने वाले हैं सिस्को कैटलिस्ट उनतीस सौ साठ जी सीरीज़ को, switch को आज हम हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर करने वाले हैं। ये हमारा न्यू सिस्को का switch है। अभी देखिए इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे इसको आज मैं स्टेप बाय स्टेप आपको कॉन्फ़िगर करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर या कंपनी के अंदर आप switch को कॉन्फ़िगर करेंगे। स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस आपको यहाँ पे कंप्लीट दिखाई देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिस्को के switch को यहाँ पे यहाँ पे ओपन कर लिया है। साथ में देखिए यहाँ पे जो इस switch को switch है ये हमारा ट्वेंटी फोर पोर्ट है, यानी जो हमारे इसमें ट्वेंटी फोर पोर्ट है वो वन जी बी पोर्ट होंगे और साथ में जो फोर पोर्ट है वो हमारे यहाँ पे फाइबर पोर्ट होंगे, जो हमारे यहाँ पे ट्रंक पोर्ट की तरह काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा जो हमारे फोर पोर्ट यानी बीस से लेकर चौबीस पोर्ट तक, इनको भी हम ट्रंक पोर्ट बना सकते हैं। साथ में देखिए जो यहाँ पे जो पोर्ट है हमारे, ये चौबीस पोर्ट हमारे वन जी बी पोर्ट है। ये न्यू switch है, ये सीरीज़ थोड़ा ओल्ड है, बट ये जो हमारा लेटेस्ट वर्जन ही है यहाँ पे इस सीरीज़ का। तो इसमें साथ में क्या क्या मॉड्यूल है इसमें दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए बैक साइड में हमें जो मिलने वाला है यहाँ पे, यहाँ पे एक पावर सप्लाई का ऑप्शन है। साथ में देखिए कंसोल है, जो कंसोल लगती है उनतीस सौ साठ जी में, यहाँ पे जो ये लगती है कॉम पोर्ट यानी R J forty five console हमारे यहाँ पे लगी यूज होगी। तो यहाँ पे यू एस बी कंसोल का कोई यूज ऑप्शन नहीं है। साथ में पावर सप्लाई के ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे, D C sub input for remote usually power supply यहाँ पे ऑप्शन है। साथ में साथ में देखिए यहाँ पे पावर सप्लाई का ऑप्शन है, कितनी वोल्टेज इसमें चाहिए, कितने एम्पेयर इसमें यहाँ पे पावर चाहिए, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है। तो ये हमारा switch है, इसको हम कॉन्फ़िगर करने वाले हैं। इसके साथ देखिए हमें मिला है यहाँ पे एक R J forty five console, जिससे हम इस switch को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। अब इसका यूज कैसे करना है इस कंसोल का, यहाँ पे देखिए हम यू एस बी कंसोल का यूज नहीं कर सकते। आर जे फोर्टी फाइव जो हमें यहाँ पे प्लग है उसको सबसे पहले switch में यहाँ पे एंटर कर देना है। switch में लगाने के बाद अब देखिए इसका साइड जो कॉम पोर्ट है, अब देखिए ये जो कॉम पोर्ट है आपको इसके लिए डिवाइस भी आपको कॉम पोर्ट वाला ही चाहिए, यानी जो भी आप सिस्टम या पीसी यूज कर रहे हैं जिससे आप ये switch को कॉन्फ़िगर करेंगे उसमें जो डिवाइस में आपका कॉम पोर्ट होना चाहिए। और जो अभी हमारे लेटेस्ट सिस्टम और लैपटॉप आ रहे हैं उनमें हमारा कॉम पोर्ट नहीं होता है, तो हमारे जो ओल्ड सिस्टम होते हैं उनमें ही कॉम पोर्ट अवेलेबल होता है। तो ये देखिए लेटेस्ट सिस्टम है मेरे पास, इसमें कॉम पोर्ट अवेलेबल नहीं है, तो इसमें से मैं switch कॉन्फ़िगर नहीं कर सकता। तो इसके लिए मैंने ओल्ड सिस्टम का यूज किया है। तो ओल्ड सिस्टम में मेरा यहाँ पे कॉम पोर्ट है। तो सबसे पहले मैं अपने यहाँ पे switch को ऑन कर लेता हूँ, उसमें पावर सप्लाई लगा के यहाँ पे ऑन हो चुका है। साथ में अब देखिए कॉम पोर्ट जो मेरा ओल्ड सिस्टम है उसमें मैं यहाँ पे मेरा कॉम पोर्ट अवेलेबल है, उसमें मैं अपने R J forty five console को यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट करने के बाद अब देखिए पावर सप्लाई यहाँ पे जो सिस्टम के अंदर है यहाँ पे देखिए अब पावर ऑन हो चुकी है और सिस्टम हमारा स्टार्ट हो चुका है, यानी switch हमारा स्टार्ट हो चुका है। अब चलिए चलते हैं सिस्टम की तरफ को और आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप आपको अपने switch को कॉन्फ़िगर करना है। सेम तरीके से आप उनतीस सौ साठ एस सीरीज और एक्स सीरीज़ को भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में पुट्टी को ओपन कर लेना है। पुट्टी को ओपन करने के बाद आपको इसमें सीरियल कनेक्टिंग कनेक्शन टाइप लेना है। इसमें आपको कॉम पोर्ट वन टू थ्री या ले सकते हैं। यहाँ पे आपको टेलनेट करना है, तो यहाँ पे सीरियल पोर्ट रखना है। कॉम पोर्ट लेने के बाद आपको सिंपल ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए स्क्रीन शो हो जाएगी, यहाँ पे आपका टेलनेट ओपन हो जाएगा। इसको देखिए यहाँ पे मैं मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। मैक्सिमाइज करने के आपको दो तीन बार आपको एंटर प्रेस करना होगा। एंटर प्रेस करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे जो टेलनेट है आपका switch का यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पर आपको configuration के लिए पूछेगा कि आपको configuration मैनुअल करनी है या आपको जो आपकी लास्ट configuration है उसको आपको यहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे आपको नो कर देना है क्योंकि आपको configuration मैनुअली करनी है। इसके बाद आपको enable मोड में आना है तो enable लिखना है और एंटर करना है प्रेस। इसके बाद आप ग्लोबल configuration मोड में आ जाएंगे। यहाँ पे आपको switch आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब आपको कुछ भी configuration यहाँ पे ऐड करनी है तो उसके लिए आपको पहले configuration मोड में जाना है, यानी configuration टर्मिनल मोड में जाना है। इसके बाद आपको एंटर करना है। अब यहाँ पे कुछ भी configuration आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब सबसे पहले आपको पहला स्टेप जो लेना है, आपको बनाना है हेडर। तो यानी आप जो switch को कॉन्फ़िगर कर रहे हैं उसके लिए आपको एक हेडर बनाना है। उसके लिए आपको यहाँ पे देखिए हेडर की लिखना है, कमांड जो लेनी है आपको banner M O T D, या आपको configuration टर्मिनल मोड में चलाना है, banner M O T D आपको चलाना है। आपको कोई भी स्पेशल की यूज करनी है, जैसे हैशटैग, स्टार या कुछ भी ब्रैकेट वगैरह आप यूज कर सकते हैं। और उसके बाद आप जो भी हेडर रखना चाहते हैं, यानी कुछ भी आप हेडर रखना चाहते हैं अपना, वो आप यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा। यानी जो भी आपको हेडर रखना है, टाइप करने के बाद आपको जो एंड में जो स्पेशल कैरेक्टर से आपने स्टार्ट किया था उसी स्पेशल कैरेक्टर से आपको एंड कर देना है।
एंड करने के बाद आपको यहाँ पे एंटर प्रेस करना है और देखिए हमारा बैनर यहाँ पे बन जाएगा। साथ में अब देखिए जो हमने configuration की है उसको हमें सेव भी करना होता है, क्योंकि क्या होता है अगर switch हमारा रिस्टार्ट हो जाएगा तो जो हमने बैनर बनाया है यानी कोई भी configuration की है वो हमारी ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगी। तो इसको सेव करना होता है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एग्जिट करना है, यानी ग्लोबल configuration मोड से एग्जिट कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पे एक कमांड चलानी है, copy space running configuration space startup configuration और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे आप इस कमांड का यूज करेंगे आपकी जितनी भी रनिंग configuration है वो आपकी स्टार्टअप configuration में आज सेव हो जाएगी। यानी अगर आपका सिस्टम यानी आपका switch रिस्टार्ट भी होता है तो आपकी configuration जो है आपकी वो सेव रहेंगी। तो इस कमांड का आप यूज कर सकते हैं, जो भी आप configuration करें उसके बाद इस कमांड का यूज जरूर कीजिएगा। या फिर आप डायरेक्ट एक शॉर्टकट की होता है राइट, आप राइट भी करेंगे तो भी आपकी ये कमांड आपकी डायरेक्टली वर्क कर जाएगी। बहुत से switch में आपकी राइट कमांड यूज नहीं करती है तो आप इस कमांड का यूज कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अब हमें करना क्या है, अब नेक्स्ट स्टेप में हमें करना है अपने switch को देनी है आईपी। यानी अब अगर हम जो switch है उसको टेलनेट रिमोटली एक्सेस करना चाहते हैं तो टेलनेट एसएसएच के लिए उसको आपको एक आईपी देनी होगी। तो उसके लिए आईपी कैसे देनी है, उसके लिए आपको क्या कमांड यूज करना है, सबसे पहले आपको यूज करना है यहाँ पे क्रिएट करनी है vlan, क्योंकि जो भी आईपी आपको यहाँ पे देनी है वो vlan के अंदर देनी है। तो आपको एक vlan जरूर क्रिएट करनी है, उसके बाद ही आप ip address यहाँ पे डाल सकते हैं switch के अंदर, क्योंकि switch हमारा क्या होता है मैक एड्रेस यहाँ पे जानता है, आईपी नहीं जानता। तो vlan के अंदर यहाँ पे हम एक अपनी आईपी ले लेते हैं जिससे हम अपने switch को यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं टेलनेट या एसएसएच के थ्रू। तो switch को रिमोटली एक्सेस करने के लिए सबसे पहले जाना होगा हमें ग्लोबल configuration मोड में। तो यहाँ हमें configuration टर्मिनल कमांड यूज करना है, एंटर प्रेस करना है। अब हमें यहाँ पे क्रिएट करनी है vlan, तो configuration मोड में ही आपको लिखना है vlan और vlan का नंबर, जो भी आपका vlan का नंबर है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पे मैं vlan 8 क्रिएट कर लेता हूँ। इसके बाद एंटर प्रेस करना है। इसके बाद कमांड यूज करनी है इंटरफेस vlan और जो आपने vlan क्रिएट किया है उसका नंबर। तो यहाँ पे हम इंटरफेस के अंदर ही हम अपनी ip address देंगे। तो यहाँ पे आपको कमांड यूज करनी है ip address और जो भी आईपी आपको देनी है जिससे आप यहाँ पे एक्सेस करेंगे अपनी switch को, यानी टेलनेट के थ्रू या फिर एसएच के थ्रू। तो यहाँ पे मैं अपना एक ip address दे देता हूँ। ip address देने के बाद स्पेस देना है और उसमें देना है उसका subnetmask. तो यहाँ पे subnetmask आप कोई भी यूज कर सकते हैं। क्लास ए का ip address मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे subnetmask मैं क्लास बी, सी और ए का भी दे सकता हूँ। तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट क्लास सी का यहाँ पे subnetmask यूज कर रहा हूँ और उसके बाद मुझे एंटर करना है। तो यहाँ पे देखिए ip address हमने अपने इंटरफेस में दे दिया है vlan के। ip address देने के बाद हमें एक कमांड यूज करनी है नो शटडाउन। इसके बाद देखिए हमें एग्जिस्ट करना है ग्लोबल Configuration मोड से। एग्जिस्ट करने के बाद हमें देखिए यहाँ पे Configuration मोड के अंदर ही देनी है कमांड चलानी है जो कि ip defaut-gateway। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट गेटवे देना ज़रूरी है ताकि जो हमारा राउटर पे जो एक्सेस करना है होता है उसके थ्रू हम अपनी इस switch को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे ip defaut-gateway और उस आईपी का मैं डिफ़ॉल्ट गेटवे यहाँ पे डाल देता हूँ। डिफ़ॉल्ट गेटवे डालने के बाद मुझे एंटर करना है। एंटर करने के बाद देखिए हमें एग्जिस्ट कर लेना है। एग्जिस्ट करने के बाद देखिए हम, हमने अपने इंटरफेस पे यानी vlan के इंटरफेस पे हमने अपना ip address दे दिया है। अब साथ में चाहे मैं आपको एक्स्ट्रा कमांड बताता हूँ जो कि है hostname. देखिए अभी लेफ्ट साइड में आपको शो कर रहा है switch, तो इसका आप चाहे hostname भी चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको Configuration मोड में ही जाना है। उसमें जाने के बाद आप लिखना है कमांड यूज करनी है hostname और जो भी hostname आपको रखना है यानी कुछ भी आप नाम रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ रूम नंबर 109D। कुछ भी आप अपने हिसाब से hostname रख सकते हैं और उसके बाद जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए आपका switch का जो hostname है वो चेंज हो जाएगा। आप चाहे इसका नेम भी चेंज कर सकते हैं, इससे आप इजीली चेक कर सकें कौन सा switch आपने ओपन किया है। अगर एक कंपनी के अंदर जा रहे हैं कि कौन सा switch आपने ओपन किया है तो hostname भी आप चेंज कर सकते हैं। साथ ही आपने जो Configuration आपने switch पे की है उसको चेक करने के लिए आप कमांड यूज कर सकते हैं शो रनिंग Configuration. जैसे आप शो रनिंग Configuration शो करेंगे, इसमें जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने जितनी भी आपकी रनिंग Configuration आपकी जो आपने अभी की है वो आपको शो करेगी। जैसे मैंने यहाँ पे अपनी switch को ip address दिया है, hostname दिया है और बैनर बनाया है। सारी Configuration जो हमने अभी यहाँ पे की है वो यहाँ पे हमें शो कर जाएगी। अब हमें करना क्या है, अब देखिए दोस्तों हमने अपने switch को ip address भी दे दिया है। अब देखिए अगर हम टेलनेट यानी कभी हम इंटरनेट की कनेक्टिविटी करने के बाद इसको टेलनेट के थ्रू आप अपना एक्सेस करना चाहते हैं अपने switch को रिमोटली, तो उसके लिए हमें परमिशन भी कुछ लेनी होगी। जब तक हम एक्सेस लिस्ट क्रिएट नहीं करेंगे तब तक हम अपनी switch को एक्सेस नहीं कर सकते। तो यहाँ पे एक हमें एक्सेस लिस्ट क्रिएट करनी होगी जिसमें हमें डिफाइन करना होगा कि ये switch यानी ये है यूजर हमारे जो ip address है जो मैक है वो इस switch को एक्सेस कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते। अगर हम एक्सेस लिस्ट क्रिएट नहीं करेंगे तो कोई भी switch यानी कोई भी ip address आपके नेटवर्क के अंदर आपके switch को ईजिली एक्सेस कर सकता है। तो इसके लिए हमें एक्सेस लिस्ट क्रिएट करनी है। तो एक्सेस लिस्ट क्रिएट करने के लिए आपको कौन सी कमांड यूज करनी है, तो इसके लिए सबसे पहले हमें Configuration टर्मिनल मोड में जाना है। इसमें जाने के बाद हमें लिखनी है command IP access list. List लिखने के बाद जैसे मैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लिखता हूँ तो यहाँ पे देखिए आप एक्सेस लिस्ट कितने तरह की क्रिएट सकते हैं, स्टैंडर्ड, एक्सटेंडेड, आप कई टाइप की आप यहाँ एक्सेस लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं स्टैंडर्ड एक्सेस लिस्ट क्रिएट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड लिखने के बाद आपको देखिए एक्सेस लिस्ट का यहाँ पे नेम देना है। यहाँ पे जो अभी आपका नेम रखना चाहते हैं एक्सेस लिस्ट का, जो आपको याद रहे, जिसमें आपको परमिशन देनी है अपने switch के अंदर, जो जिससे आप कोई भी सिस्टम से अपना switch एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक जो एक्सटेंडेड अपने एक्सेस लिस्ट का नेम दे देता हूँ। नेम आपको स्पेशल करेक्टर ले सकते हैं या कुछ भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक्सेस लिस्ट का नेम दे दिया है। नेम देने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे, इसके बाद आपको यूज करनी है कुछ कमांड जिसमें आपको परमिशन देनी है कि कौन-कौन से आपके सिस्टम जिनकी ip address आपको यहाँ पे अलाउ करनी है, जिससे आप अपने सिस्टम से आप अपने switch को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखना है आपको permit, और permit लिखने के बाद वो आपका ip address लिखना है जिसको आप अपने सिस्टम से आप switch को रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कितने भी ip address यहाँ पे दे सकते हैं जिससे आप अपनी ईजिली अपने switch को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ ip address दे देता हूँ। ip address देने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे एक कमांड यूज करनी है डिनाई एनी log, यानी इन ip address को छोड़कर अगर कोई भी इस switch को एक्सेस करना चाहेगा रिमोटली तो वो आपका डिनाई कर दिया जाएगा। तो इस कमांड को यूज करने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद देखिए आपकी एक्सेस लिस्ट क्रिएट हो जाएगी। अब मैं यहाँ पे एग्जिट कर लेता हूँ। एग्जिट करने के बाद देखिए मेरी यहाँ पे एक्सेस लिस्ट क्रिएट हो चुकी है और मैंने यहाँ पे परमिशन भी दे दी है कि ये सिस्टम, ये ip address मेरे switch को कॉन्फ़िगर रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं। अब देखिए इसके बाद हमें करना क्या है। अब हम ग्लोबल configuration में कुछ सिक्योरिटी लगाने वाले हैं जिसके लिए हमें username और password क्रिएट करने होंगे। तो हमें configuration टर्मिनल मोड में जाना है और कमांड यूज करनी है username. तो जो भी आप username रखना चाहते हैं वो username आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। स्पेस देने के बाद इसके बाद स्पेस देना है। इसके बाद लिखनी है कमांड आपको privilege. Privilege देने के बाद देखिए यहाँ पे मैं अभी username और अब जो भी आपका नेम रखना है और क्वेश्चन मार्क लगाता हूँ। तो देखिए बहुत सारी कमांड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे मैं privilege यूज़ करने वाला हूँ। तो username और username का नाम देने के बाद आपको privilege लिखना है। Privilege लिखने के बाद देखिए आप यहाँ पे privilege मतलब कितने के नंबर डालना है, आप लेके जीरो से लेकर पंद्रह तक यहाँ पे privilege दे सकते हैं, यानी एक टाइम पे जो आपके switch को पंद्रह यूज़र आपका एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं privilege डाल रहा हूँ, वो फिफ्टीन डाल रहा हूँ, डायरेक्ट मैक्सिमम privilege डाल रहा हूँ। यहाँ पे privilege डालने के बाद आपको स्पेस देना है और क्वेश्चन मार्क लगा के मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए इसके बाद भी आप बहुत सारी कमांड यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम password लगाना चाहते हैं अपने ग्लोबल configuration मोड में, तो यहाँ पे हम कमांड यूज करेंगे password का। Password देने के बाद जो भी password आपको रखना है जिससे आप अपने switch को एक्सेस करना चाहते हैं वो password आप यहाँ पे दे दीजिएगा। Password आपको याद रखना है, अगर आप password भूल गए नहीं तो आपको फिर अपने switch को रीसेट ही करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको अपनी configuration कर सकते हैं। तो password आप नोट डाउन कर लीजिएगा कहीं पे, username और password. तो यहाँ पे password देने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपके ग्लोबल configuration मोड में आपका username और password सेट हो जाएंगे। अब यहाँ पे हम एक एक्स्ट्रा कमांड यूज कर लेते हैं जो कि है service password encryption. अगर हम इस कमांड का यूज करते हैं इससे होगा क्या, जो आपका username है वो तो आपको सेम शो करेगा, लेकिन जो password है वो आपका इनक्रिप्ट हो जाएगा। ये भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो इस कमांड का यूज कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, जैसे service password लिखता हूँ और क्वेश्चन मार्क लगाता हूँ। देखिए बहुत सारी कमांड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे हमें इनक्रिप्ट करना है अपना password, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे कमांड service password encryption और एंटर प्रेस करते हैं। तो देखिए हमारा password इनक्रिप्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं एग्जिट कर लेता हूँ ग्लोबल configuration मोड से। एग्जिट करने के बाद देखिए यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ command show running. Show running करने के बाद देखिए जितनी भी configuration के अंदर हमने यहाँ पे अपनी configuration की है switch के अंदर, वो यहाँ पे सारी हमारी जो configuration शो करेगी। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको शो करा देता हूँ, जो मेरा यहाँ पे जो मैंने USERNAME और password दिया है वो इनक्रिप्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो देखिए जो USERNAME है मेरा यहाँ पे वो शो कर रहा है साथ में, और देखिए जो password है वो यहाँ पे देखिए मैंने दिया क्या था वहाँ पे लास्ट टाइम, और अब यहाँ पे देखिए वो इनक्रिप्ट हो गया है। यानी अगर कोई इसकी रनिंग भी शो करेगा तो रनिंग चेक करेगा तो उसको password जो है वो तो password शो नहीं करेगा, वो इनक्रिप्ट शो करेगा। तो इस तरीके से आप password को इनक्रिप्ट भी कर सकते हैं।
अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, हमने एक्सेस लिस्ट क्रिएट की थी तो अब उसको हमें रिकॉल कराना है। यानी जब हम टेलनेट के थ्रू अपने switch को एक्सेस करेंगे तो उसको परमिशन कैसे देंगे, यानी कितने सिस्टम आपको एक्सेस करने हैं, उसको एक्सेस लिस्ट को रिकॉल कराना है। उसके लिए आपको कौन सी कमांड यूज करनी है, उसके लिए आपको configuration मोड के अंदर ही जाना है, यानी configuration टर्मिनल यूज करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे यूज करनी है कमांड line V T Y. जैसे ही हम line V T Y लिखते हैं और क्वेश्चन मार्क लगाते हैं तो यहाँ पे हमें स्टार्टिंग नंबर देना होता है, तो यहाँ पे हम जीरो देते हैं। इसके बाद आपको लास्ट नंबर देना होता है। लास्ट नंबर आप कितना भी रख सकते हैं, यानी एक टाइम पे कितने यहाँ पे जो यूज़र है वो एक्सेस कर सकते हैं एक ही switch को। तो यहाँ पे आप चाहें इसको चार रख सकते हैं, पाँच रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन ही रख देता हूँ डायरेक्ट और एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करने के बाद हमें एक कमांड यूज करनी है जो कि है login local. Login local लिखने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे मैं एंटर प्रेस करता हूँ। इसके बाद मुझे यहाँ पे अपना password देना है। password आप चाहे सेम रख सकते हैं या डिफरेंट रख सकते हैं। तो मैं सेम password रखना चाहता हूँ जो मैंने अपना ग्लोबल configuration मोड का मैंने password रखा था। तो यहाँ पे सेम password ही रखना है हमें, तो सेम password मैं रख देता हूँ password. और जो मैंने ग्लोबल configuration मोड, मोड पे अपना password लगाया था जो नेम password, तो वहाँ वही password मैं यहाँ पे सेम यूज कर लेता हूँ। और फिर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद हमें यहाँ पे अपनी नेक्स्ट कमांड में access-list जो हमने क्रिएट की थी उसको रिकॉल कराना है। तो उसके लिए हमें कमांड यूज करनी है access-class, और जो एक्सेस लिस्ट का नेम है वो नेम डाल देना है। इसके बाद हम क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, इनबाउंड पे लगाना चाहते हैं आप access-class को या फिर आउटबाउंड पे। तो हमें इनबाउंड का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी पूरी कमांड बन जाएगी access-class, जो क्लास का नेम स्पेस इनबाउंड, और एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद अब नेक्स्ट कमांड जो यूज करनी है वो यूज करनी है हमें transport input. और अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाते हैं तो ऑप्शन मिलेगा आपको ऑल टेलनेट एस एस एच। यहाँ पे आपको दोनों तरह से हम रिमोटली एक्सेस कर देते हैं टेलनेट एस एच, तो इसे यहाँ पे ऑल लिख देते हैं और फिर एंटर प्रेस करते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद अब देखिए यहाँ पे हमारी जो line V T Y पे जो password हमने क्रिएट कर दिया है, हमने एक्सेस लिस्ट को रिकॉल करा लिया है। इसके बाद हमें एग्जिट कर लेना है। एग्जिट करने के बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो हमने configuration यहाँ पे की थी उसको राइट कमांड यूज करके इसको सेव कर लेते हैं। या आप चाहे तो कॉपी रनिंग configuration को startup configuration command को यूज करके भी आप अपनी configuration को सेव कर सकते हैं। अब हम जल्दी से अपनी सारी configuration को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक कमांड यूज कर लेते हैं शो रनिंग configuration. जैसे हम शो रन लिखते हैं और एंटर प्रेस करते हैं, जितनी भी हमारी रनिंग configuration है यानी हमारी जितनी configuration हम यहाँ पे चल रही है switch के अंदर वो यहाँ पे शो कर जाएगी। इसमें हमने अपने यहाँ पे एक्सेस लिस्ट क्रिएट किया है, hostname किया क्रिएट किया है, USERNAME password किया है ग्लोबल configuration मोड में। आल जो configuration हमने अभी यहाँ पे की है अपने switch पर वो हमारी रनिंग configuration अंदर शो कर जाएगी। यही configuration आप startup configuration के अंदर भी देख सकते हैं।
अब देखिए हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा कंसोल है जिसमें हमने अपने R J forty five connector लगाया है, हम चाहते हैं उस पर भी password लगाना। तो उसके ऊपर password लगाने के लिए आपको कौन सी कमांड यूज करनी है, इसके लिए हमें जो कमांड यूज करने वाले हैं इसके लिए हमें configuration मोड में जाना है। इसके बाद हमें लाइन कंसोल लिखना है और क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। तो हमें क्वेश्चन लगाने के बाद हमारे देखो नंबर शो करता है, जीरो नंबर से जीरो नंबर शो कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें लाइन कंसोल जीरो और एंटर प्रेस करते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद हमें यहाँ पे अपना password लगाना है, जो भी हम कंसोल पे password लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे password लिखना है और जो भी password आप देना चाहते हैं, चाहे आप डिफरेंट password दे सकते हैं या फिर कोई भी कंसोल पे। तो मैं यहाँ पे सेम password दे देता हूँ अपने कंसोल पे। सेम password देने के बाद एंटर प्रेस करना है। तो देखिए मेरे कंसोल पे भी password लग चुका है।
अब अगर आप यही configuration उनतीस साठ एक्स और एस सीरीज में कर रहे हैं तो यहाँ पे जब आप कंसोल पे password लगाएंगे तो कुछ आप एक्स्ट्रा कमांड भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये हमारा उनतीस साठ जी है तो इसमें यहाँ पे कुछ कमांड हमारी वर्क नहीं करेगी, जैसे login synchronous और login local ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। साथ में जो हमने password दिया है अपने कंसोल पे, उस password को भी हम इनक्रिप्ट कर सकते हैं। उसके लिए जो कमांड यूज करनी है सेम कमांड रहेगी हमारी, password sir, service password encryption. इस कमांड को यूज करके एंटर प्रेस करते हैं तो जो हमने कंसोल पे password दिया है वो भी हमारा इनक्रिप्ट हो जाएगा। कंसोल पे password देने के बाद हम अपनी configuration सेव कर लेते हैं और पुट्टी को हम यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद दोबारा मैं पुट्टी यहाँ लेता हूँ और यहाँ पे टेलनेट एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ। और देखिए एक्सेस करने के बाद यहाँ पे जैसे हम इसको टेलनेट करते हैं कंसोल को, तो यहाँ पे हमसे password मांगता है क्योंकि हमने कंसोल पे भी एक password लगाया है। तो अगर यहाँ पे कोई भी रॉन्ग password देते हैं तो यहाँ हमारा टेलनेट नहीं एक्सेस होगा। हमें यहाँ पे जो हमने एक्चुअल password दिया है वो password यहाँ पे देना होगा और एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद enable कमांड का यूज करना है। enable कमांड देने के बाद एंटर करना है। इसके बाद हम देखिए switch के अंदर एंटर कर जाएंगे। अब हमें यहाँ पे अपनी configuration करनी है। तो configuration जो बाकी बची हुई है वो है अब पोर्ट पे बची हुई है हमारी, कि हम अपने पोर्ट पर सिक्योरिटी लगा सकते हैं। कौन कौन सी सिक्योरिटी हम कमांड यूज कर सकते हैं अपने पोर्ट पर। तो यहाँ पे हमें जो कमांड यूज करने वाले हैं, सबसे पहले हमें configuration मोड में जाना है सिक्योरिटी लगाने के लिए पोर्ट पे। साथ में आप अगर configuration मोड के अंदर हैं तो यहाँ पे मैं चेक भी करा देता हूँ आपको कुछ कमांड्स जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि हमारे पोर्ट पर भी अप है या डाउन है, या फिर उस पर कोई आईपी दी है, या क्या हमने कुछ इस पर मैक एड्रेस आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो अगर configuration मोड में है तो आप डू लगा लीजिए, अगर आप सिंपल मोड में हैं तो आप यहाँ पे लिखना है शो इंटरफेस डिस्क्रिप्शन। जैसे आप शो इंटरफेस डिस्क्रिप्शन लिखेंगे तो यहाँ पे मैं लिखूंगा, मैं configuration मोड के अंदर हूँ तो यहाँ पे मैं डू शो इंटरफेस डिस्क्रिप्शन, तो जितने भी हमारे पोर्ट हैं उसका स्टेटस शो कर जाएगा, वो हमारे डाउन है, अप है या क्या है, किस कंडीशन में वो शो करेगा। साथ में अब देखिए हमारे पास क्या होता है, कभी switch हम टेम्प्रेरी यूज करते हैं तो हम क्या करेंगे, जो अगर हमारे पास फाइबर केबल नहीं है, यूटीपी केबल है, तो हम क्या करेंगे, जो हमारे चौबीस पोर्ट है उसका लास्ट पोर्ट को हम ट्रंक पोर्ट बना देंगे। जो हमारा गीगाबिट पोर्ट है उसको हम ट्रंक पोर्ट बनाते हैं। तो हम यहाँ पे चाहेंगे इंटरफेस में जाएंगे, जो हमारा लास्ट पोर्ट है उस पोर्ट का नंबर लिखेंगे, इंटरफेस पोर्ट नंबर, और यहाँ पे लिख देंगे कमांड यूज करेंगे switch पोर्ट मोड ट्रंक और फिर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद हमारा ये पोर्ट ट्रंक पोर्ट बन जाएगा। साथ में एक कमांड और यूज कर सकते हैं साथ हम वी टी पी मोड क्लाइंट, यानी जो हम switch है उसको हम क्लाइंट बना रहे हैं और जिस पे इस फाइबर यानी यूटीपी केबल के थ्रू हमारी फाइबर, हम एक तरह से फाइबर लगाएंगे अपने switch पर, और जो दूसरा switch रहेगा वो हमारा सर्वर रहेगा, ऐसे ट्रीट करेगा। तो इसको हमने क्लाइंट बना दिया है। क्लाइंट पे हम कोई भी vlan नहीं बना सकते अब। तो इसके लिए पहले अगर हम वीटेप यहाँ पे क्लाइंट पे हम कोई भी अपनी vlan बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसे सर्वर बनाना होगा, तभी हम यहाँ पे vlan क्रिएट कर सकते हैं। क्लाइंट के अंदर यही इशू आता है थोड़ा सा, तो यहाँ मैं अपने इसे क्लाइंट बना दिया है। क्लाइंट बनाने के मैं एग्जिट कर लेता हूँ configuration मोड से। एग्जिट करने के बाद यहाँ पे कमांड यूज करता हूँ सो वी टी पी और क्वेश्चन मार्क लगाता हूँ। तो यहाँ पे मैं वी टी पी का स्टेटस देख सकता हूँ, उस पर password लगा सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं V T P status command use करता हूँ, सो वी टी पी स्टेटस। तो यहाँ पे दिखाई देगा जो आपका वी टी पी स्टेटस है वो क्लाइंट है या सर्वर है। तो यहाँ पे मेरा क्लाइंट बनाया हुआ है। अब इसके बाद जो कमांड यूज करनी है वो कौन कौन सी कमांड हमें यूज करनी है। तो सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ कि मेरे किस पोर्ट पर कौन सी आईपी डली हुई है। तो इस आईपी चेक करने के लिए कि मुझे कमांड यूज करनी है सो आईपी इंटरफेस ब्रीफ। जैसे मैं इस कमांड को यूज करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ तो देखिए यहाँ पे मेरे पोर्ट अभी सारे डाउन है, उस पर कोई आईपी असाइन नहीं है। लेकिन मैंने vlan 8 पर एक आईपी बनाई हुई है जिससे मैं टेलनेट के थ्रू अपने switch को एक्सेस कर सकता हूँ रिमोटली। तो यहाँ पे vlan 8 पे आईपी दी हुई है और बाकी जो मेरे पोर्ट हैं उन पे कोई आईपी यहाँ पे नहीं दी हुई है। साथ में उनका प्रोटोकॉल अभी सभी डाउन है यहाँ पे और इंटरफेस भी वो डाउन शो कर रहा है। तो अब हम जल्दी से अपने पोर्ट पर यहाँ पे configuration कर लेते हैं, यानी सिक्योरिटी configuration यहाँ पे लगा देते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले कौन कौन सी कमांड यूज करनी है, इसके लिए हमें सबसे पहले जाना है configuration मोड के अंदर। कौन से टर्मिनल में एंटर करने के बाद हमें अपने पोर्ट पर यहाँ पे सिक्योरिटी लगानी है, तो हमें कमांड यूज करनी है, सारे पोर्ट पर लगानी है। तो इंटरफेस रेंज और जितने भी पोर्ट नंबर है, यानी जो भी आपका पोर्ट नंबर है उस पोर्ट नंबर से आपको स्टार्ट करना है। जैसे मेरा जी आई जीरो स्लैश वन से लेकर आपको डैश लगाना है और जितने पोर्ट है ट्वेंटी फाइव है या फोर्टी एट पोर्ट है वो लिख देना है। वो आपको पोर्ट नंबर आपको चेक कर लेना है हिसाब से, हिसाब से आप ये कमांड यूज कीजिए। आप चाहे अगर एक पोर्ट पे सिक्योरिटी लगानी है तो आपको कमांड यूज करनी है इंटरफेस और उस पोर्ट का नंबर। तो पोर्ट नंबर मैंने यहाँ पे रेंज में सेलेक्ट किया है, तो interface range G I zero slash one dash twenty four port का switch है। तो यहाँ पे मैं ट्वेंटी फोर की नहीं जाएंगे, ट्वेंटी थ्री लगाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने ट्वेंटी फोर पोर्ट को क्या है ट्रंक पोर्ट बना दिया है। अगर मैं ट्रंक पोर्ट पे भी सिक्योरिटी लगा दूंगा तो उस पर क्या होगा, जब हम इसे अपने नेटवर्क के अंदर ऐड करेंगे तो उसमें क्या होगा, उसमें एक प्रॉब्लम आएगी कि उस ट्रंक पोर्ट से जितने भी अगर हम दूसरा इसे ट्रांसफ़र करते हैं, आप जितने switch का जितने सिस्टम लगाएंगे तो सिर्फ एक ही सिस्टम हमारा एंटर कर पाएगा हमारे नेटवर्क के अंदर। तो उसके लिए हम वहाँ पे हमें अपने सिक्योरिटी की जो एक्सेस है मैक्सिमम उसको इंक्रीज करना होगा। तो हम ट्रंक पोर्ट पे अपने यहाँ पे सिक्योरिटी नहीं लगा रहे हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे ट्वेंटी थ्री ले रहे हैं और एंटर प्रेस करते हैं। इसके बाद हमें ये कमांड यूज करनी है switch port mode access. Mode access command use करने के बाद हमें एंटर करना है। एंटर करने के बाद इसके बाद जो हमें कमांड यूज करनी है, हमें पोर्ट सिक्योरिटी enable करनी है, तो हमें हमें कमांड यूज करनी है switch port port security.
इसे हम इसको एंटर करेंगे, ये हमारी पोर्ट सिक्योरिटी enable हो जाएगी। इसके बाद हमें कमांड यूज करनी है switch port port security maximum one, यानी इस जो भी आपका एक पोर्ट है उस पर सिर्फ एक ही मैक एड्रेस आपका आ जाए, यानी एक ही सिस्टम आपके यहाँ पे रनिंग होगा। अगर दो सिस्टम आता है तो आपका वो शट डाउन हो जाएगा। उसके लिए कमांड अलग से है आपकी, यहाँ पे आपको यूज कीजिएगी नेक्स्ट, जो कि आपकी switch port port security violation. अब यहाँ पे तीन चीज़ आती है वायलेशन के अंदर, आप क्वेश्चन मार्क लगाएंगे तो यहाँ पे मैं तीन ऑप्शन मिलते हैं, प्रोटेक्ट, रिस्ट्रिक्ट और शट डाउन। तो यहाँ पे हम जो कमांड यूज करने वाले हैं वो रिस्ट्रिक्ट यूज करने वाले हैं, क्योंकि नेटवर्क अगर आपका बिग नेटवर्क है तो आप रिस्ट्रिक्ट का ही कमांड का यूज कीजिएगा, अदरवाइज शट वन डाउन का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिस्ट्रिक्ट का कमांड यूज कर लेता हूँ और फिर एंटर कर देता हूँ। इसके बाद कमांड यूज करनी है switch port port security MAC address sticky, यानी जो भी वन फर्स्ट टाइम में आपका जो मैक इस पोर्ट पे आएगा वही आपका यहाँ पे रनिंग में चला जाएगा। तो यहाँ पे हम स्टिकी यूज कर रहे हैं, चाहे आप एंटर यानी मैनुअली भी आप यहाँ पे अपना मैक एड्रेस डाल सकते हैं, उस पोर्ट के अंदर आ रहा है। इसके बाद एंटर करना है। एंटर करने के बाद अब देखिए आपको एक कमांड चलानी है जो कि है rapid spanning tree port fast. ये आपका स्पैनिंग ट्री की आपकी यहाँ पे कमांड है जो कि आपके पोर्ट पे चलती है। इसमें क्या होता है इसका अलग से आपकी वीडियो में देख सकते हैं जो मैं जल्दी बनाने वाला हूँ, तो इसके बारे में बताऊँगा स्पैनिंग ट्री होता क्या है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ rapid spanning tree port fast और एंटर कर देता हूँ इस पोर्ट पे। इसके बाद बाद तो यहाँ पे मैं अपने सारे पोर्ट को एक vlan के अंदर डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं कमांड यूज कर रहा हूँ switch port access VLAN eight. तो यहाँ पे अगर आपके अंदर नेटवर्क के अंदर काफ़ी सारी vlan बनी हुई है तो आप यहाँ पे vlan का नंबर दे सकते हैं एवरी डिफरेंट डिफरेंट पोर्ट पे। तो इसको मैं बाद में चेंज करता रहूँगा अपने बाद में। तो मैंने सभी पोर्ट को अपने vlan एट के अंदर मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इसके बाद मुझे एग्जिट करना है। तो यहाँ पे मेरी जो कमांड है एक पोर्ट पर वो कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद बहुत सारी एक्स्ट्रा कमांड है जिनको आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे सो यहाँ पे करता हूँ सो पोर्ट। तो यहाँ पे देखिए जो मेरे सो पोर्ट के अंदर जो पोर्ट सिक्योरिटी के अंदर सारे यहाँ पे जो switch जो पोर्ट नंबर है एक से लेकर तेईस यहाँ पे शो करेंगे, चौबीस शो नहीं करेगा। चौबीस में मैंने अपने यहाँ पे सिक्योरिटी नहीं लगाई है पोर्ट सिक्योरिटी। तो यहाँ पे एक से तेईस से लेकर मैंने पोर्ट सिक्योरिटी लगा दी है। इसमें मेरा भी सारे डाउन शो कर रहे हैं। और जो हमारा देखिए यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट है, जो हमारा एक्शन है जो मैंने रिस्ट्रिक्ट लगाया है कि अगर कोई भी नया switch यानी नो नया मैक एड्रेस यहाँ पे पे पोर्ट पे आता है तो वो रिस्ट्रिक्ट यहाँ पे वॉल्यूशन अंदर हमें शो करेगा। साथ में शो इंटरफेस डिस्क्रिप्शन करता हूँ तो देखिए अभी सारे पोर्ट हमारे डाउन है, सिर्फ vlan एट हमारी अप है, बाकी जो हमारे पोर्ट हैं वो हमारे यहाँ पे डाउन है। प्रोटोकॉल भी हमारे डाउन शो कर रहा है अभी यहाँ पे। सेम बहुत सारी कमांड है, आप शो रनिंग कमांड कर सकते हैं, शो इंटरफेस ब्रीफ कर सकते हैं, काफ़ी सारी कमांड है आप चेक करने के लिए कि आपका पोर्ट कौन सा अप है डाउन है। ये एवरी एक पोर्ट को भी आप, आप चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आप यूज कमांड जैसे शो इंटरफेस और पोर्ट का नंबर, जो भी आप पोर्ट का नंबर है उससे आप अपनी यहाँ पे एक पोर्ट की डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं कि पोर्ट आपका किस टाइम अप था, किस टाइम डाउन था, इसका स्टेटस क्या है, कितने पोर्ट कनेक्ट है, सब जानकारी आप ले सकते हैं।
साथ में आप एक पोर्ट पे आप यहाँ पे अगर देख सकते हैं कि सिक्योरिटी लगी हुई है तो आप चेक कर सकते हैं कमांड शो रन इंटरफेस और उस इंटरफेस का नंबर डालेंगे तो आप पे जितनी भी पोर्ट पे सिक्योरिटी लगी है सब कुछ आप यहाँ पे शो कर जाएगी। शो करने के बाद आप चेक कर सकते हैं। अब इसके बाद देखिए आप कुछ एक्स्ट्रा कमांड यूज कर सकते हैं अपने पोर्ट सिक्योरिटी पर, लेकिन एक्चुअली अब यहाँ पे हमारा सिस्टम जहाँ पे जो switch है वो कॉन्फ़िगर हो चुका है। आप कुछ कमांड जैसे यूज कर सकते हैं, आप लगा सकते हैं switch पे आईपी डिवाइस ट्रैकिंग, यानी आपके ईच पोर्ट पर क्या ip address आपका यहाँ पे शो कर रहा है वो आप switch पे बैठ के ही देख सकते हैं। आपको किसी switch या यूजर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके लिए आप कमांड यूज कर सकते हैं show IP device tracking all. यहाँ पे देखिए अभी कोई यहाँ पे आईपी डिवाइस ट्रैकिंग यहाँ पे enable नहीं है। इसके लिए enable करने के लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा कि कैसे आपको एवरी पोर्ट पर या अपने सारे पोर्ट पर आपको आईपी डिवाइस ट्रैकिंग enable करनी है। ये मेरा उनतीस साठ जी है, तो इस switch पर मेरा आईपी डिवाइस ट्रैकिंग enable नहीं हो सकता क्योंकि ये कमांड इस पर वर्क नहीं करेगी। ये कमांड आपकी उनतीस साठ एस और एक्स सीरीज पर आपकी ये ईजिली वर्क कर सकती है। इसके बाद साथ में आप एक कमांड और यूज कर सकते हैं जो कि है आईपी बाइंडिंग। आईपी बाइंडिंग में क्या होता है, आप एक पोर्ट को स्पेसिफिक आईपी के साथ आप बाइंड कर सकते हैं, यानी एक पोर्ट पर आप एक स्पेसिफिक मैक के साथ एक आईपी को बाइंड कर सकते हैं। यानी अगर उसके बाद अगर कोई और सिस्टम उस पोर्ट पर आता है तो वो आपका रनिंग नहीं करेगा जब तक आप उस पर आईपी बाइंडिंग को रिमूव नहीं करेंगे। एक्चुअली क्या होता है, नेटवर्क में क्या होता है, आपका एक पोर्ट पर आपका एक मैक एड्रेस आता है, उस मैक एड्रेस पर आप एक ip address होती है आपके सिस्टम की, अगर वो आईपी आपके नेटवर्क के अंदर आपकी चेंज कर दी जाए तो आपका वर्क कर जाएगा, यानी मैक तो आपका सेम रहेगा, यानी आईपी अगर सिस्टम के अंदर दूसरी दे दे तो आपका सिस्टम चल जाएगा। इससे क्या होता है, जो नेटवर्क के अंदर थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है, आप ये चेक ही नहीं कर पाएंगे कि आईपी की आईपी जो आपने दी है वो उस सिस्टम पे वर्क कर रही है नहीं कर रही है, तो आपको मैनुअली जाके उसको रिमूव करना होगा या फिर इसको सेट कर सकते हैं आप उस पोर्ट को। बहुत सारे आपको कंजक्शन होते हैं, तो इसमें आप आईपी बाइंडिंग का यूज कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, आप एक स्पेसिफिक यूज़र को एक मैक एड्रेस पर एक आईपी उसकी बाइंड कर देंगे पोर्ट के साथ। अगर वो आईपी भी चेंज करता है या अपना सिस्टम चेंज कर रहा है तो उसका इंटरनेट आपका वर्क नहीं करेगा जब तक आप उसको अलाउ नहीं करेंगे उस मैक एड्रेस को या उस आईपी को आप अलाउ नहीं करेंगे अपने सिस्टम के अंदर। तो उस कमांड को भी यूज कर सकते हैं। इस कमांड का अगर यूज करना है, इस कमांड के लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है कि कैसे आप आईपी बाइंड अपना सिस्टम पर लगा सकते हैं, एक पोर्ट पर लगा सकते हैं, पूरे नेटवर्क पर लगा सकते हैं। आईपी बाइंड switch के पूरे पोर्ट पर आप ईजिली लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको मैनुअली एक एक सिस्टम पे आपको आईपी बाइंड लगाना होगा। आप देखिए आईपी बाइंड लगाना कैसे है, उसके लिए अलग वीडियो बनी है, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। तो साथ ही दोस्तों इस तरीके से आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं अपने switch को। सेम तरीके से आप configuration कर सकते हैं उन्नीस सौ साठ एस सीरीज की और एक्स सीरीज की। बस उसमें थोड़ी सी कमांड आपकी एक्स्ट्रा लगानी होती है, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूँगा। अगर मेरे पास कोई switch आएगा तो मैं उसकी configuration भी आपको चेक करा दूंगा कि कैसे आपको वो उनतीस साठ एक्स और एस सीरीज को आपको कॉन्फ़िगर करना है।
तो बस दोस्तों हो चुका है हमारा कंप्लीट उन्नीस सौ साठ जी सीरीज़ का configuration हमने कर ली है। ये न्यू switch था जिसको मैंने आपको कॉन्फ़िगर करने के लिए दिखाया है। अब मुझको मैं इसको सिंपल अपने नेटवर्क के अंदर ऐड कर दूंगा और ये मेरा काम कर जाएगा। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम ज़रूर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और कुछ प्रॉब्लम आ रही हो आपको switch को कॉन्फ़िगर करते वक्त तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वहाँ पे मैं इसका आंसर आपको ज़रूर दूंगा। Thank you.